नमस्कार, वन इंडिया में आपका स्वागत है। मेरा नाम अविनाश है। तीन साल पुरानी बात है और अब खुलकर सामने आ रही है। Cameron Bancroft ने एक बार फिर से ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों को कटघरे में ला दिया है। Cameron Bancroft ने कहा है कि सैंड पेपर वाले प्लान के बारे में गेंदबाजों को पता था, लेकिन Cricket Australia की जांच में तीन ही लोग दोषी पाए गए थे। पहले Steve Smith, जो उस वक्त कप्तान थे, David Warner, जो उस वक्त उपकप्तान थे, और खुद Cameron Bancroft. अब Cricket Australia के प्रवक्ता ने कहा है कि बात को गंभीरता से ली जाएगी और जांच शुरू हो सकती है, लेकिन उससे पहले हम आपको पूरा बयान बताते हैं कि Bancroft ने ताज़ा इंटरव्यू में क्या कुछ कहा है। The Guardian को दिए गए इंटरव्यू में जब Bancroft से पूछा गया कि क्या किसी गेंदबाज को इसके बारे में पता था, तब उन्होंने कहा कि वो अपने कामों के लिए खुद जिम्मेदार हैं, लेकिन साथ ही कहा कि शायद इसके बारे में कुछ गेंदबाजों को भी जानकारी थी। उन्होंने कहा कि मैं निश्चित रूप से निराश था क्योंकि मैंने टीम को निराश किया और एक ऐसा काम किया जिसने मेरे मूल्यों को सही तरीके से समझौता किया। ऐसा लगा जैसे मैंने बहुत कुछ फेंक दिया हो। अब Cameron Bancroft के इस बयान पर खुद Cricket Australia के प्रवक्ता ने कहा है कि नई जानकारी में दम है, इस मामले की जांच फिर से शुरू हो सकती है। Cricket Australia ने हमेशा कहा है कि अगर किसी के पास 2018 केपटाउन टेस्ट के बारे में कोई नई जानकारी हो तो वो आगे आए और इसे पेश करें। उस वक्त इस मामले की विस्तृत जांच की गई थी, तब से किसी ने Cricket Australia के पास कोई नई जानकारी नहीं दी थी जिस पर संदेह किया जा सके। आपको बता दें, उस टेस्ट मैच में Nathan Lyon, Josh Hazlewood, Mitchell Starc, Pat Cummins जैसे गेंदबाज थे। ऐसे में क्या Cricket Australia अपने चारों गेंदबाजों पर बैन लगाएगा? ये कहना कठिन है, पर सजा तो तब दी जाएगी ना जब गुनाह हो। गेंदबाजों को पता था पर उन्होंने ball-tampering की नहीं थी। दूसरी बात यह है कि गड़े मुर्दों को उखाड़ कर कभी फांसी पर लटकाया नहीं जाता है। इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।